गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके प्यारे से YouTube channel study circle 2.0 में। सो दोस्तों, हम लोग स्टडी कर रहे हैं Applied Physics फर्स्ट, और Applied Physics फर्स्ट में हम लोगों का चल रहा है चैप्टर नंबर सिक्स, ठीक है ना। और चैप्टर नंबर सिक्स में दोस्तों हमारे दो टॉपिक और बचे हुए हैं। पहला इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी यानी सततता का सिद्धांत, और दूसरा बचा हुआ है दोस्तों आपका बर्नौली थ्योरम, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देनी है, और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो में कंटिन्यू बने रहना। अगर आप लोग इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी और बर्नौली थ्योरम, ठीक है, ये दो चीज़ें अच्छे से समझने वाले हैं तो आपको इस वीडियो में कंटिन्यू बने रहना है। और दोस्तों कुछ छोटे छोटे इंपॉर्टेंट टर्म होते हैं जो कि आपके कंटिन्यूटी ऑफ इक्वेशन और आपका बर्नौली थ्योरम में यूज होते हैं, जो कि आप जब उसको पढ़ेंगे तो वहाँ समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने क्या किया है, उस पर एक सेपरेट वीडियो जो है बहुत ही छोटा सा वीडियो रहने वाला है, ये पाँच से दस मिनट का, ठीक है। सो इसमें हम वो छोटे छोटे टर्म कवर करेंगे दोस्तों जो कि आपके बर्नौली थ्योरम और आप लोगों की कॉन्टिन्यूटी ऑफ इक्वेशन में जो है आपके यूज होते हैं, ठीक है। वो छोटे छोटे टर्म्स क्या होते हैं उनको हम इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो वीडियो में कंटिन्यू आप लोगों को बने रहना है। अब दोस्तों कंडीशन जो आपकी है, एक कंडीशन ऐसी बनती है दोस्तों कि जो हम लोग दोस्तों बर्नौली थ्योरम पढ़ेंगे और जो कंटिन्यूटी इक्वेशन हम लोग पढ़ेंगे वो हम लोग पाइप के अंदर जब लिक्विड फ्लो होता है उस कंडीशन में देखते हैं, ठीक है। कब देखते हैं? जब आपका जो लिक्विड फ्लो हो रहा है दोस्तों वो आपका पाइप में फ्लो हो रहा है, ठीक है। यानी कि एक पाइप के अंदर जब लिक्विड फ्लो होगा उस कंडीशन में हम प्रूविंग लाएंगे कंटिन्यूटी इक्वेशन की और आप लोगों का बर्नौली थ्योरम की, ठीक है। तो दोस्तों जब लिक्विड आपका पाइप के अंदर जो है फ्लो होगा तो वो काइनेमेटिक कंडीशन में होगा, यानी गतिक कंडीशन में होगा। और जब गतिक कंडीशन में होगा दोस्तों तो हमें कुछ इंपॉर्टेंट डेटा पता होना चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि जो लिक्विड फ्लो हो रहा है उसका वेलोसिटी क्या है, राइट, बिल्कुल पता होना चाहिए। ये पहला कंडीशन हो गया। दूसरा, हमें डाया पता होना चाहिए। डाया मतलब इसका व्यास पता होना चाहिए, और व्यास के आधार पर ही तो दोस्तों हम लोग क्या पर कर पाएंगे, एरिया निकाल पाएंगे, ठीक है ना। तो एरिया तो सभी लोगों को समझ में आ जाता है कि ये पाइप है, ठीक है, और इसका काट क्या होगा, सर्कुलाकार होगा। इस तरीके से अगर हम सामने से देखेंगे तो ये गोलाकार दिखेगा, इसलिए इसका जो एरिया हो जाएगा पाई वाई पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, तो सिंपल है, ठीक है। तो डाया तो सबको समझ में आ जाता है, एरिया समझ में आ जाता है, वेलोसिटी में सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। और दोस्तों एक तीसरा टर्म आपका आता है डिस्चार्ज, ठीक है। एक तीसरा टर्म आता है डिस्चार्ज, जिसमें सबसे ज़्यादा आप लोगों को कन्फ्यूजन होती है, ठीक है, किसमें, डिस्चार्ज में, ठीक है। तो ये क्या होता है दोस्तों, इसमें आपको ये जो टर्म है आपको इस वीडियो में समझने को मिलेंगे। और एक दोस्तों चौथा टर्म भी आप लोग याद कर लीजिए, डिस्प्लेसमेंट। क्या चीज़, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट दोस्तों क्या होता है कि जो आपका लिक्विड है वो कितने टाइम में कितनी दूरी चल रहा है आप लोगों का, ठीक है, उसको हम कैसे निकालेंगे। तो ये तीन से चार टर्म है दोस्तों, और पांचवा भी ऐड कर लीजिए थोड़ा सा एनर्जी, जब लिक्विड आपका पाइप के अंदर फ्लो करता है तो उसके अंदर जो है कितनी टाइप की एनर्जी होती है, ये भी थोड़ा सा हम देख लेंगे, एक से दो मिनट के अंदर आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब सबसे पहले आप लोग दोस्तों समझेंगे एरिया, ठीक है। सबसे पहले आप लोग समझेंगे एरिया, ये बहुत सिंपल है और आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। पहला होता है दोस्तों एरिया, यानी कि जिस पाइप के अंदर आप लोगों का लिक्विड फ्लो होगा उसका एरिया, ठीक है। तो एरिया हम कैसे लेंगे, ये वृत्ताकार पाइप है आप लोगों का, ठीक है, सर्कुलाकार आपका जो है पाइप है। तो अगर हम इसका एरिया निकालेंगे तो ये सर्कुलाकार है, ये एरिया अगर हमें निकालना है तो ये सर्कुलाकार है, अगर सामने से यहाँ से देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, यानी कि वृत्ताकार। और अगर इसका हमें रेडियस पता है या फिर हमारे पास डाया है तो हम एरिया क्या निकालेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और आर की जगह अगर हम लिखना चाहें तो डी बटे दो लिख सकते हैं, यानी कि यहाँ से हो जाएगा दोस्तों आपका pi D square by four, ये हो जाएगा ना एरिया। तो एरिया हमें यही यूज करना होता है, ये थोड़ा सा समझिए, ये पहला टर्म है जो कि सब बच्चों को आता है। लेकिन अब इसके बाद आप पढ़ेंगे वेलोसिटी, जिसमें सबसे ज़्यादा आप लोगों को कन्फ्यूजन होता है, ठीक है। क्यों कन्फ्यूजन होता है और मैंने ये वीडियो जो है अलग से जो है बनाने का मोटिव क्यों रखा है, क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ जो है नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होता है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि लिक्विड जितनी दूरी तय करता है उसकी जगह हम लिक्विड का वेलोसिटी रख देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, तो ये आपको इस वीडियो में भी सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो दूसरा चीज़ आपको नोट करना है दोस्तों वेलोसिटी, यानी कि लिक्विड का वेग, जो लिक्विड पाइप के अंदर फ्लो हो रहा है उसका वेग क्या होता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है दोस्तों, आपका दोनों के दोनों डेरिवेशन में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है वेलोसिटी, ठीक है ना। और किसका, लिक्विड का वेलोसिटी, जो लिक्विड इस पाइप के अंदर फ्लो कर रहा है उसका वेलोसिटी, ठीक है। तो दोस्तों वेलोसिटी होता क्या है, जो लिक्विड आप लोगों का इस पाइप के अंदर फ्लो कर रहा है, ठीक है, वो यूनिट टाइम में कितनी दूरी चल रहा है। नोट करना दोस्तों इसको प्लीज़ करके अच्छे से नोट कर लीजिए, मैं थ्योरी बोल देता हूँ एक बार फिर से, लेकिन थ्योरी आपको वहाँ लिखनी नहीं है, मतलब इसका थ्योरी थोड़ी ना आएगा, लेकिन ये एक ऐसा टर्म है जो कि वहाँ यूज़ होगा जो आपको समझना है, ठीक है। तो वेलोसिटी होता क्या है, मैंने क्या बोला, यूनिट टाइम यानी कि एकांक समय में आपका दोस्तों लिक्विड कितनी दूरी चलता है, कितनी दूरी चलता है, यानी कितना डिस्प्लेसमेंट उसमें हुआ, इसको नोट करना। यानी कि यूनिट टाइम, यूनिट टाइम में आपका जो लिक्विड है वो कितनी दूरी चलता है उसी को हम लोग वेलोसिटी यानी कि बी कहते हैं। समझ रहे क्या बोला मैंने, आपका जो लिक्विड है दोस्तों वो टी टाइम में कितनी दूरी चलता है उसे हम लोग वेलोसिटी यानी कि बी बोलेंगे। यानी कि अगर मैंने लिक्विड के पार्टिकल्स यहाँ मान लिए इस क्रॉस सेक्शन पर, तो अगर मैं इसका वेलोसिटी मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक देखना चाहता हूँ टी टाइम में, मान लीजिए लिक्विड यहाँ से यहाँ तक फ्लो हो गया टी टाइम में, तो इस टी टाइम में लिक्विड के द्वारा यहाँ से यहाँ तक चली गई दूरी, यहाँ से यहाँ तक चली गई दूरी आपका क्या होगा, वेलोसिटी होगा, ठीक है। और मान लीजिए ये लिक्विड यहाँ से बी वेग से जो है फ्लो कर रहा था, तो मैं अगर क्या करूँ, यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकाल दूँ, ठीक है, तो वही तो मेरा वेलोसिटी होगा, क्योंकि डेफिनेशन में वही तो बोला गया है कि यूनिट टाइम में लिक्विड जितनी दूरी चलता है वही वेलोसिटी होता है। अगर मैं इस टाइम में यहाँ से यहाँ तक की चली गई दूरी निकाल दूँ तो मुझे क्या है, लिक्विड का वेलोसिटी मिल जाएगा, ठीक है। तो यानी कि मुझे क्या निकालना है, दूरी निकालना है, या मैं कहूँ डिस्प्लेसमेंट निकालना है। तो दूरी बराबर होता है दोस्तों चाल गुणे समय, सभी ने पढ़ा होगा, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है दोस्तों, दूरी बराबर चाल गुणे समय। तो चाल यानी कि लिक्विड का चाल, ठीक है, लिक्विड का चाल, तो लिक्विड का चाल यहाँ से बताइए कितना है, बी है। और समय दोस्तों हम यूनिट टाइम ले रहे हैं, यूनिट टाइम का मतलब है एक बहुत ही छोटा सा टाइम, यानी मैं एक सेकंड ले रहा हूँ। तो जो दूरी होगा, जो दूरी होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, वेलोसिटी के बराबर हो जाएगा। दूरी किसके बराबर होगा, वेलोसिटी के, यानी दूरी ही बराबर होगा वेलोसिटी यूनिट टाइम के लिए। सो इसीलिए दोस्तों आपका कंटिन्यूटी ऑफ इक्वेशन और बर्नौली थ्योरम, इन दोनों में हम लोग क्या करते हैं, लिक्विड के द्वारा जो चली गई दूरी होती है वो हम उसके वेलोसिटी के बराबर रख देते हैं यूनिट टाइम के लिए। ये आप स्टार लगा के पॉइंट जो है नोट कर लीजिएगा कि बर्नौली थ्योरम और जो आपका इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी होगा उसमें क्या करेंगे, लिक्विड के द्वारा यूनिट टाइम में जो भी चली गई दूरी होगी, मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक इसने जो डी दूरी तय करी है वो दूरी किसके बराबर होगी, लिक्विड के वेलोसिटी we के बराबर। कैसे होगी तो मैंने आपको अभी दिखा भी दिया कि जो दूरी होगी वो आपका किसके बराबर होगी, वेलोसिटी के बराबर होगी, क्योंकि जो वेलोसिटी होता है दोस्तों वो क्या होता है, यूनिट टाइम में आपका चली गई दूरी होता है। अगर आप यूनिट टाइम में चली गई दूरी निकाल लेंगे तो वही आपका वेलोसिटी होगा, ठीक है। तो यानी कि दूरी बराबर आपका वेलोसिटी। तो अब यहाँ से याद रखना कि जब भी मैं डेरिवेशन करूँगा और अगर डेरिवेशन में मुझे क्या है लिक्विड के द्वारा चली गई दूरी रखनी होगी तो मैं क्या करूँगा, सीधा वहाँ पर वेलोसिटी रख दूँगा। ये ध्यान दीजिए, मैं अभी से आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि फिर वहाँ पर इतना टाइम नहीं रहता है दोस्तों ये सब चीज़ें बताने का, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को बहुत कन्फ्यूजन होने लगती है कि ये कैसे आ गया, ठीक है। सो इसीलिए मैं अभी से आपको बता देता हूँ कि जब भी मैं डेरिवेशन करूँगा आपका दोस्तों यूनिट किसका, बर्नौली थ्योरम का और आपका कंटिन्यूटी ऑफ इक्वेशन का, तो वहाँ पर मैं लिक्विड के द्वारा चली गई दूरी को लिक्विड की वेलोसिटी के बराबर रखूँगा यूनिट टाइम के लिए, यानी बहुत छोटे से टाइम के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका वेलोसिटी, ठीक है। क्या होगा, यूनिट टाइम में जो लिक्विड है वो कितनी दूरी चला है उसे हम लोग वेलोसिटी कहते हैं। चलिए अब दोस्तों तीसरा टाइम, तीसरा जो टर्म है आपका वो आपको नोट करना है डिस्चार्ज। डिस्चार्ज जिसको हम इसको हिंदी में कहते हैं विसर्जन, यानी कि लिक्विड की मात्रा, ठीक है। डिस्चार्ज मतलब लिक्विड जो है कितना पास हो रहा है, ठीक है। तो डिस्चार्ज कैसे कैलकुलेट करते हैं दोस्तों, किसी भी पाइप में अगर ये पाइप है, ठीक है, और इसका क्रॉस सेक्शन मान लीजिए ये है, इस तरीके से ये गोलाकार पाइप है आपका, और इस पर जो लिक्विड बह रहा है वो बी वेलोसिटी के साथ बह रहा है, और इसका जो ये क्रॉस सेक्शन है, ठीक है, ये जो पाइप का क्रॉस सेक्शन है दोस्तों, इसका एरिया कितना है, ए है, कितना है, ए, ये भी ए ही होगा, ठीक है, क्योंकि दोनों साइड से आपका समान है, ठीक है। तो दोस्तों डिस्चार्ज जब हम निकालते हैं तो ये कैसे निकालते हैं, थोड़ा सा इसको नोट कर लीजिए अच्छे से, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये यूज़ भी होगा, ये आपका कॉन्टिन्यूटी ऑफ इक्वेशन में यूज होगा, और जो वेलोसिटी है वो दोनों में यूज़ होती है, ठीक है। तो डिस्चार्ज दोस्तों क्या होता है कि जो आपका लिक्विड यहाँ बह रहा है, ठीक है, जो लिक्विड आपका बह रहा है दोस्तों, उसका यूनिट टाइम में, कितने टाइम में, यूनिट टाइम में कितना वॉल्यूम जो है निकल रहा है वो उसका डिस्चार्ज होता है। क्या होता है दोस्तों, यूनिट टाइम में, यूनिट टाइम में आपकी लिक्विड का कितना वॉल्यूम, ये वॉल्यूम है, ये वेलोसिटी है, ठीक है, ये वेलोसिटी है और ये वॉल्यूम है, तो लिक्विड का यूनिट टाइम में कितना वॉल्यूम जो है निकल जा रहा है वो आपका डिस्चार्ज होगा, ठीक है। तो अगर डिस्चार्ज निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम में यूनिट टाइम से भाग दे देना होगा। तो यूनिट टाइम मतलब एक सेकंड, तो यानी कि बी बटे एक बराबर बी, ठीक है, यानी कि वॉल्यूम अगर आप लोग लिक्विड का निकाल देते हैं तो वही आपका डिस्चार्ज होगा। तो दोस्तों लिक्विड का वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, वो भी यूनिट टाइम के लिए। सपोज मैं यहाँ से यहाँ तक का वॉल्यूम जो है निकालना चाह रहा हूँ, यानी डिस्चार्ज निकालना चाह रहा हूँ, और ये टी टाइम के लिए है, यहाँ से यहाँ तक लिक्विड जो है बह गया आपका, ठीक है, और मुझे निकालना है कि यहाँ जो डिस्चार्ज है वो कितना, यानी लिक्विड कितनी मात्रा में है यहाँ से यहाँ तक, तो मुझे यूनिट टाइम में उसका वॉल्यूम निकालना है। तो वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, आप निकालेंगे पाइप का क्रॉस सेक्शन। वॉल्यूम क्या होगा दोस्तों, वॉल्यूम होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, यही तो आपका जो है वॉल्यूम होता है। अगर कमरे का आयतन आपको निकालना है तो लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई करते हैं। अब लंबाई गुणे चौड़ाई मिलकर के आपका एरिया बन जाता है, क्या बन जाता है, एरिया। तो यहाँ किसका एरिया रखेंगे, पाइप का एरिया वॉल्यूम के लिए, तो एरिया और इनटू, अब ये एच यहाँ लंबाई ना होकर के यहाँ क्या होगा, चली गई दूरी, यानी यहाँ से यहाँ तक चली गई दूरी, और ये वाला क्रॉस सेक्शन, तो क्रॉस सेक्शन तो ए है, ठीक है, और दूरी कितनी चली, तो दूरी अब यहाँ पर आप डी ना लिख करके वेलोसिटी बी ही रखेंगे, क्योंकि मैं बता चुका हूँ जब भी आपको दूरी रखना होगा तो वो वेलोसिटी के रूप में ही रखा जाएगा, अभी जस्ट मैंने पहले आपको बताया हुआ है। तो एरिया हो गया इसका एरिया, और वेलोसिटी यानी जो दूरी रखनी है वो हम बी के बराबर रखेंगे। तो ये दोस्तों आपका डिस्चार्ज होता है ए इंटू बी। अगर आपसे बोला जाए कि कितना लिक्विड पास हो रहा है, कितना डिस्चार्ज हो रहा है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, पाइप की क्रॉस सेक्शन में लिक्विड की वेलोसिटी से गुणा कर देंगे तो आप लोगों का डिस्चार्ज निकल आएगा, ठीक है ना। और आपसे बोला जाए कि लिक्विड जो है यूनिट टाइम में कितना दूरी चला, तो लिक्विड जिस वेलोसिटी से आ रहा था वही वेलोसिटी आपका क्या हो जाएगा, जो वेलोसिटी जो बी है दोस्तों वही आपका चला गया, दूरी हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन टर्म आप लोग आई होप अच्छे से समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब आपका बारी आता है दोस्तों एनर्जी का। जब पाइप में लिक्विड फ्लो होगा तो उसमें कितनी टाइप की एनर्जी होंगी, क्योंकि एनर्जी के बेस पर हम लोग जो है बर्नौली थ्योरम प्रूव करेंगे, ठीक है। तो ये तीन टर्म आप जल्दी से नोट कर लीजिए और फिर हम मूव करते हैं एनर्जी की ओर।
अब दोस्तों हमें देखना है कि लिक्विड के अंदर कितनी तरीके की एनर्जी होती है, ठीक है ना। और वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, ठीक है। और पसंद नहीं आ रहा है तो आप जो है अपनी इच्छा अनुसार डिसलाइक भी मार सकते हैं। चलिए, और दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, ठीक है। तो अब दोस्तों हमें देखना है एनर्जी की लिक्विड के अंदर कितनी तरीके की एनर्जी हो सकती है, ठीक है। तो चलिए, वैसे तो तीनों एनर्जी इसके अंदर होती है, प्रेशर भी होती है, काइनेटिक भी होती है और आपका पोटेंशियल भी होती है, ठीक है। कौन कौन होती है आपका दोस्तों? प्रेशर होगा। अब होगा कैसे तो मैं अभी जस्ट आपको बताऊंगा, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, बिल्कुल भी नहीं रटना आपको। प्रेशर होगा, दूसरा दोस्तों काइनेटिक होगा और तीसरा आपका पोटेंशियल होगा, ठीक है। ये तीनों एनर्जी जो है आपका जो है लिक्विड के अंदर होता है। अब ये कैसे होगा तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ दोस्तों। सपोज ये आपका क्या है, बाउल है, एक बर्तन है। क्या है आपका, एक बर्तन है दोस्तों। ये देखिए आपका एक बर्तन है इस तरीके से, ठीक है। अब इसमें पूरे में लिक्विड भरा हुआ है। क्या है, लिक्विड भरा हुआ है ऐसे, ये लिक्विड भरा हुआ, मान लीजिए यहाँ तक इसका लिक्विड का क्या है, तल है। और ये लिक्विड दोस्तों यहाँ से निकलता भी जा रहा है, ऐसे निकलता भी जा रहा है लिक्विड आपका। अब मैं कोई तीन पार्टिकल्स जो है कंसीडर कर रहा हूँ, ये डेरिवेशन नहीं है कोई, ये एक छोटा सा आपका हम कह सकते हैं एक हम दोस्तों डेली लाइफ का एग्जाम्पल देख रहे हैं, ठीक है ना, जिसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये कोई डेरिवेशन नहीं है एनर्जी का, ठीक है, डेरिवेशन बिल्कुल भी नहीं है। चलिए समझिए दोस्तों, आपका देखिए मैंने कोई तीन पार्टिकल्स मान लिया। सपोज एक पार्टिकल्स मैं मान रहा हूँ दोस्तों यहाँ पे, यहाँ मान लिया मैंने टॉप पे ए पार्टिकल्स, बी पार्टिकल्स मैंने मान लिया यहाँ पे, और सी पार्टिकल्स मैंने मान लिया यहाँ पे, ठीक है। तीन पार्टिकल्स मैंने माने हुए हैं। तो मुझे बताइएगा जो ए पार्टिकल्स है वो यहाँ तल से कुछ ना कुछ ऊंचाई पर है कि नहीं है? यहाँ तल से जो ए पार्टिकल्स है वो कुछ ना कुछ ऊंचाई पर है आपका कि नहीं है? आप कैपिटल एच भी मान लीजिए, स्मॉल एच भी मान लीजिए, जो आपको मानना हो, ठीक है। चलिए मैं इसको क्या करता हूँ, स्मॉल एच मान लेता हूँ। मैंने यहाँ से यहाँ तक की जो दोस्तों हाइट है वो कितनी मान ली, स्मॉल एच मान ली, ठीक है। तो मुझे ये बताइएगा कि इस पार्टिकल्स के अंदर हाइट के कारण कौन सी एनर्जी होगी, पोटेंशियल एनर्जी, यानी कि स्थितिज ऊर्जा। तो आपको पता चला कि लिक्विड के अंदर आपका पोटेंशियल एनर्जी भी होता है। तो एक क्लियर हो गया आपका। चलिए अब दूसरा दोस्तों हम लोग देखते हैं प्रेशर एनर्जी। प्रेशर एनर्जी क्या होगा, किसी भी अगर पॉइंट पर आपका ऊपर से लोड डल रहा है या आपका भार लग रहा है या आपका बल लग रहा है तो वहाँ आपका प्रेशर ज़रूर होगा। तो मुझे बताइएगा कि ये बी पॉइंट पर जो आपका मॉलिक्यूल्स है वाटर का, इसके ऊपर जो भी आपका वाटर भरा हुआ है, ये इतना सारा जो आपका वाटर भरा हुआ है, इसका कुछ ना कुछ लोड, कुछ ना कुछ भार तो इस पॉइंट पर आ रहा होगा, बिल्कुल आ रहा होगा। तो यहाँ पर प्रेशर लगेगा कि नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा। तो प्रेशर एनर्जी होगी, बिल्कुल होगी। चलिए दो एनर्जी आपका कंप्लीट हो गया।
और तीसरा होता है दोस्तों आपका काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी आपका वेलोसिटी के कारण होता है। तो जब लिक्विड यहाँ से भरा हुआ है और ये भरा हुआ ऐसे आपका बहेगा, यहाँ से लिक्विड ये बाहर निकलेगा, तो यहाँ आपका जो मॉलिक्यूल्स बह रहे हैं ऐसे, उनके अंदर कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। अगर वेलोसिटी है तो फिर आपका वहाँ पर काइनेटिक एनर्जी है। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू आपको पता चलता है कि लिक्विड के अंदर तीनों की तीनों एनर्जी होती हैं। पहला पोटेंशियल एनर्जी, लिक्विड का पार्टिकल्स कुछ हाइट पर है, बिल्कुल है, एच हाइट मैंने मान रखा है। तो अगर यहाँ आपका एच हाइट है तो इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी होगा, क्योंकि जब मैंने वर्क पावर एंड एनर्जी आपको चैप्टर पढ़ाया था तो बताया था कि कोई भी बॉडी, कोई भी कण, ठीक है, अगर आपका एच हाइट पर है तो वहाँ पोटेंशियल एनर्जी होगा, बी वेग है तो वहाँ आपका काइनेटिक एनर्जी होगा, ठीक है। और ये पार्टिकल्स यहाँ है तो ऊपर से जो वाटर है उसका कुछ ना कुछ लोड इस पार्टिकल्स पर आ रहा होगा, इसलिए यहाँ कुछ ना कुछ प्रेशर लगेगा, क्योंकि प्रेशर क्या पड़ा है हमने, यूनिट एरिया पर लगने वाला फोर्स या लोड, वही तो आपका प्रेशर होता है। तो ये यूनिट एरिया हो गया इसका, और ऊपर से जो फोर्स आ रहा है, जो वेट ऊपर से वर्क कर रहा है इस पॉइंट पर, ठीक है, तो आपका प्रेशर क्रिएट होगा, प्रेशर क्रिएट होगा तो प्रेशर एनर्जी होगी। और यहाँ आपका जो पॉइंट है वो बी वेग से निकलेगा, आपका जो वाटर है कब फ्लो होगा, जब किसी न किसी वेलोसिटी के साथ जा रहा होगा, तो वेलोसिटी है तो काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है। तो यानी कि वाटर के अंदर आपकी तीनों एनर्जी होती हैं, ठीक है। इतनी चीज़ आप लोग अच्छे से क्या करिए, जल्दी नोट करिए। चलिए दोस्तों नोट कर लिया आप लोगों ने। चलिए अब दोस्तों थोड़ा सा इनकी वैल्यूज़ आप लोग और नोट कर लीजिए, हालांकि इनका डेरिवेशन तो आपके एग्जाम में नहीं है कि जो प्रेशर एनर्जी होता है उसका वैल्यू कितना होता है, काइनेटिक होता है उसका कितना होता है और पोटेंशियल का कितना होता है। तो देखिए दोस्तों पहला जो आपका प्रेशर एनर्जी है, ठीक है, मैं नंबरिंग डाल देता हूँ, थोड़ा सा ध्यान देना। जो प्रेशर एनर्जी होता है दोस्तों उसका आपका जो वैल्यू होता है वो पी होता है। कितना होता है, पी होता है, और वो भी दोस्तों आप लोगों का यूनिट वॉल्यूम के लिए, ठीक है, एकांक आयतन के लिए, ठीक है। ये थोड़ा सा टर्म आप याद रखना कि जब भी आप बर्नौली थ्योरम प्रूव करेंगे तो वहाँ पर जो ये एनर्जी ली जाती है यूनिट वॉल्यूम के लिए ली जाती है, मतलब एकांक आयतन के लिए, एक फिक्स आयतन के लिए ली जाती है। उसके लिए प्रेशर एनर्जी कितना होता है, पी होता है। चलिए दूसरा आपका क्या है, काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी दोस्तों आप लोगों का होता है एक बटे दो, एक बटे दो रो बी स्क्वायर। क्या होता है, एक बटे दो रो बी स्क्वायर। रो दोस्तों क्या है, लिक्विड का मास डेंसिटी है और बी आपका वेलोसिटी है जिसके साथ लिक्विड फ्लो कर रहा है, ठीक है, ये दूसरा एनर्जी होता है। और तीसरा दोस्तों आपका है पोटेंशियल एनर्जी। तो पोटेंशियल एनर्जी दोस्तों आपका होता है रो जी एच। क्या होता है, रो जी एच। रो वही है मास डेंसिटी, जी आपका ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है, गुरुत्वीय त्वरण है, और एच आपका हाइट है, ठीक है, जिस हाइट पर लिक्विड होगा वो आपका क्या है, हाइट है, ठीक है। तो ये तीनों एनर्जी प्लीज़ करके नोट करना, जब आप बर्नौली थ्योरम पढ़ेंगे तो इन्हीं तीनों एनर्जी का वहाँ पे यूज़ होगा, प्रेशर एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। ये प्रेशर एनर्जी है आपका, ठीक है, और ये आपका काइनेटिक एनर्जी है और ये आपका पोटेंशियल एनर्जी है। दोस्तों इन्हीं तीनों का सम जो है बाइनोमियल, बाइनोमियल थ्योरम में कांस्टेंट होता है। कैसे होता है तो वो हम कल प्रूव करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आपको ये टर्म याद रखना है, वेलोसिटी, कोई भी लिक्विड यूनिट टाइम में कितनी दूरी चलता है वो वेलोसिटी होता है। डिस्चार्ज क्या होगा, ए इंटू बी, ठीक है, यूनिट टाइम में कितना वॉल्यूम पास हो रहा है वो डिस्चार्ज होगा। और एनर्जी तीन, प्रेशर पी, काइनेटिक एक बटा दो रो बी स्क्वायर और पोटेंशियल रो जी एच, और वो भी यूनिट आपका वॉल्यूम के लिए, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो प्लीज़ करके देखना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि उसमें अब हम पढ़ेंगे दोस्तों आपका बर्नौली थ्योरम और हम लोग पढ़ेंगे आपका इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी यानी सततता का सिद्धांत, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका इस चैप्टर का, ठीक है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thanks for watching.